काउंसलिंग में क्या हो रहा है क्या नहीं वह तो कल भी आपको पता है आज भी वही हुआ है और आज भी बहुत सारे स्टुरेंट्स का जो है वो वेटिंग में गया है काउंसलिंग कोई जो है वो आवासिय लेकर के नहीं गया था कोई इंकम सर्टिफिकेट लेकर के नहीं गया था तो ऐसे बहुत सारे कैंडिडेट्स हैं जो कि कंप्लीट डॉकुमेंट्स नहीं लेकर के जाने की वज़य से उनका जो है वो वेटिंग में डाल दिया जा रहा है काउंसलिंग वो क्लियर नहीं कर पा रहे हैं वेटिंग काउंसलिंग वाले में आपको counseling का date, day, time ये सारा डालना हो रहा है, अपना नाम डालना हो रहा है, application number जो आपको मिला था, registration number वो डालना है, photo paste करना है, आपके document के सारा percentage और वो सब लिखना जो कि आप exam में डाले हुए थे, और तब आपका document verification के लिए आप जा रहे हैं, तो जो form में आपनों fill करके आ रहे हैं, उसमें fill करके उनके पास ले करके जा रहे हैं, वही सारे documents आपको ले करके वहां जा रहे हैं और फिर उसका verify हो रहा है, जो आपने exam form में डाला हुआ है, जो उसमें डालेंगे और जो आपके पस document है, exactly same है या नहीं, बहुत सारे लोगों को problem हो रही है कि उनका नाम मेभी ग्रिजुशन में काम है यह अलग है या फिर spelling अलग है तो ऐसे ऐसे अगर problems है आपके पास तो आपको पहले clear कर लेना चाहिए था अगर clear नहीं किये हैं तो भी आप लोग college में apply कर देजिए clearance के लिए वहाँ से आपको application मिल जाएगा या फिर प्रिंस्पल से आप ले लिजिए sign की means आपका change होने वाला इतने दिन के बाद change हो जाएगा क्योंकि मैं फिर से आपको बोरी थोरे से mistake की वाजसे जो है आप लोगों का cancel हो जाएगा वेटिंग में चल जाएगा वेटिंग में क्या होगा अभी तो कोई news नहीं है तो कुछ कह नहीं सकते हैं दूसरी बात मैं बोलूंगी कि college के selection के लिए बोला जा रहा था तो उसके लिए एक news आ रही है कि college का selection जो है students को दिया जाएगा अभी नहीं एन यू के website पे upload किया जाएगा कुछ दिन बाद जिसमें से पर student को 10 college अलोट किया जाएगा आपको जो है 10 college स्में से select करके और देने है उनको तो 10 colleges का selection जो देंगे उनमें से जो college according to your rank suitable होगा वो आपको दे दिया जाएगा that means आपको preference देने है अपने colleges के आपको कौन कौन से college चाहिए और उसके according अगर आपका rank है उसके according तो ही आपको वो अलोट होगा मतलब 10 में से आपको एक अलोट कर दिया जाएगा तो यह news भी आ रही है यह एक दो दिन में NOU के website पे upload कर दिया जाएगा यह college वाला और after counseling college selection स्टार्ट हो जाएगा उसके बाद से college जो भी आप select करेंगे आपका admission हो जाएगा यही news है अभी रिगार्डिंग बीर इंटेंस exam regular mode का यही news है distance mode में भी कोई भी news नहीं आ रहा है sorry ओके तो friends आपको वीडियो अच्छा लगा है तो इसे like कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जितना हो सकता अतना share कीजिए आपका चैनल है आपके benefit के लिए बनाए जो लोग चैनल पर नए आते हैं वह प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और bell icon जो दिया गया है उसे भी क्लिक कर दें क्योंकि अगर आप bell icon क्लिक नहीं करते हैं तो जो भी latest update मैं डालती हूं या फिर हम लोग लाइव सेशन लेते हैं तो आप लोग पास notice नहीं जाएगा तो जिससे आप लोग हम लोगों से connect नहीं हो पाएंगे तो bell icon को जरूर प्रेस कर दें तो friends फिर म झालती है